हेए फ्रेंज वेलकम टो एक्जाम पार्टनर चानल मेरा नाम प्रविंट सिंग राजपरुईत है और आज आपन पढ़ेंगे शॉटकट मेथल का केस नंबर 6 जो की सबसे लास्ट केस है ओके केस नंबर 6 के आपका function is f of x equals to x into v where v is what f of x यानि क्या रहेगा आपका x रहेगा साथ में multiple of क्या रहेगा आपका function रहेगा जिसको आपको denote करेंगे v से तो formula के उसका y equals to 1 upon 5d into x into v so जब भी आपको केस नंबर 6 मिलेगा जब भी आपका x into function होगा तो उसको किस formula में लिख रहे है उसका answer क्या आएगा y equals to इस पूरी को हम replace करेंगे इस वाले answer से तो क्या answer क्या आपको इसका answer क्या पूरा x minus 5-d upon 5d bracket close into 1 upon 5d into v यानि क्या करेंगे जब भी आपको case number 6 में 1 upon 5d into x into v मिलेगा उसको replace करना है इससे यहाँ पर क्या जाएगा x minus 5-d मतलब क्या 5-d का derivative लेना है और upon क्या करना उसका 5-d लिख रहा है bracket close फिर 1 upon 5d into v यह आपका case number 6 अब हम क्या करेंगे question solve करते हैं ताकि आपको case number 6 आपका पूर so first step is what as it is to find yc yc मतलब क्या complementary function कैसे निकालेंगे auxiliary equation 5d equals to 0 5d कहा से मिलेगा आपको question के left part से so क्या मिले आपको 5d के आपका d square plus 4 या d square plus 4 equal to 0 so आपको d का value कितना मिलेगा plus minus 2i so complementary function yc कैसे निकलेगा imaginary वाला formula यूज़ करके तो answer क्या आएगा c1 cos 2x plus c2 sin 2x यह आपको yc कैसे find करना है मैं description में इसके link जेदूँगा तो आप वहाँ से आप find कर सकते हो okay then step number 2 क्या आपका find yp कैसे निकालना है yp equals to what 1 upon 5d into f of x तो क्या आग function क्या है d square plus 4 यह आगया d square plus 4 into x sin 3x अब अगर आप देखो कि यह मेरा format आगया अब मुझे क्या करना है इसको replace करना है यह वाले formula से तो क्या मिल जाएगा मुझे yp equals to x minus 5-d यहाने क्या 5d का derivative तो 5d के आपका d square 4 तो क्या आजाएगा d square ने क्या हो जाएगा 2d और plus 4 आएगा d square plus 4 यहां कि 1 upon d square plus 4 into v v क्या आपका sin 3x so now अगर आप चेक करोगे अब यह मेरा as it is रहेगा यहाँ पर अब यहाँ अगर आप देखो कि यह मेरा case number कौन सा है case number 2 तो यहां कर आप यहां पर क्या करना आपको case number 2 में क्या पूट करते है d square equals to minus of a square एक आसे मिलेगा आपको x के coefficient से तो x कोईफिशेंट यहां पर कितना है 3 तो क्या कितना मिलेगा 9 then minus को multiply करना तो क्या पूट करना है d square equals to minus 9 तो अगर आप यहां पर देखो कि यहां पर क्या करेंगे इसको multiply करेंगे तो क्या जाएगा यहां पर क्या जाएगा minus 1 upon 5 x sin 3x इस पूरे पार को मैंने इससे multiply किया प्लस इस पूरे पार्ट को इससे multiply तो मुझा answer किया मिला minus 1 upon 5 x sin 3x plus और यह minus से हो गया minus क्या मिल जाएगा 2d upon 25 5 5 कितना आगया 25 now d into क्या हो जाएगा sin 3x अब d का मतलब क्या होता है derivative तो यहां derivative of what sin 3x तो derivative of sin 3x क्या होता है आपका यहां पर answer किया जाएगा इसका 3 cos 3x तो 3 into 2 कितना हो गया 6 6 upon 5 cos 3x यह आगया आपका same as it is अब गया चेक करोगे तो मैंने आपके क्या किया minus 1 upon 5 को मैंने common ले लिया तो मुझे क्या बचा एक sin 3x प्लस यह 2 आ गया और sin 3x से derivative क्या होता है 3 cos 3x तो वो 3 और यह 2 हो गया 6 upon 5 cos 3x तो मुझे yp कितना है मिल गया minus 1 upon 5 bracket x sin 3x plus 6 upon 5 cos 3x तो इसके बात क्या आपको general solution निकालना कैसे निकालेंगे y equal to yc plus yp नहीं क्या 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 आए yc का value put करना है yp का value put करना है और आपका general solution आ गया तो यह था आपका case number 6 कि आपका case number 6 में आपका कुछ भी हो सकता है यहां पर जो आपका V function है वह आपका case number 1 भी हो सकता है case number 2 भी हो सकता है case number 3 भी हो सकता है case number 4 भी हो सकता है but case number 5 नहीं होगा क्यों क्योंकि case number 5 is already a combination of what case number 1,2 and 3 okay so यह था आपका case number 6 thank you so much वीडियो देखने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो like करो comment और subscribe करो अगर आप इस channel पर नए हो तो subscribe कर दीजे क्योंकि